है दोस्तों एक मार फ्रीज से स्वागत है मेरी यूटूब चैनल पर आपका तो दोस्तों आज हम जा रहे हैं आनद भिहार से बनारस की तरफ आज का जो सफर है बहुत ही अच्छा होने वाला है हमारा हमारी जो ट्रेन है वह है गरीब रत एक्सप्रेस जो बनारस से आनद भि की चैनल से बनारस के लिए चलती है इसके चितनी भी डब्बे हैं दोस्तों वह साप दोस्ति कई वर्सों से सेवा में railway की सेवा में तप्रा है और दोस्तों को कड़काफ कि आंध ब्यार railway station हमारे घर के बिलकुल 10 मिनट की दूरी पर है तो यह जो इसमें लोको मोठीव लगा हो है वो गाजयावाद का लगा हुआ है गाजयावाद का रहते हैं और एक बिल्कुल साफ सुत्रा स्टेशन आनद भ्यार टर्मिनल हमारी जो ट्रेन थी वह पहले से ही लगी होई थी हम आदे घंटे पहले पहुंच चुके थे आनद भ्यार रेलवे स्टेशन इसका जो टाइमिंग है 6 बज़ कर 15 मिनिट का है जी टैन हमारी बोगी थ यहां पर तो दोस्तों आप का जो सही होग है उसी का वज़े से यह सब्सार रह पाता है तो आपसे निवेदान है कि जबーー Sum को चायक अनद भ्यार्मिनल का टाइम था इसका और आनद भ्यार को हमने करते हैं बायबय बाए तो हमाई जो ट्रेन थे बिल्कु टाइम से निकल चुकी थी 6 बज कर 15 मिनिट पे खेतों का सीना चीरते हुए हमाई जो ट्रेन वो बढ़ते जा रही है बनार्स की तरफ बहुत ही मनमोग द्रस्य दिखाई दे रहे हैं दोस्तों हमाई जो ट्रेन काफी तीज स्पीड से जा रही है तो मैं आपको बता दू हमाई जो ट्रेन का टाइम था यहां से 6 पंद्र था और वहां पर सारे 8 बज के आसपास हमें पहुचाएगी तो हमाई जो ट्रेन थी दोस्तों वो लगभग 2 घंटे लेट हो चुकी थी बनार्स आते आते इसका जो डिस्टेंस था वो 735 किलोमीटर इसको कवर करना था तो हमाई ट्रेन 2 घंटे लेट थी दोस्तों हम 2 घंटे लेट हो चुके हैं बनार्स आते आते हमारी जो ट्रेन थी 2 घंटे लेट है और आपको बता दूं कि यहां से मंद्र की जो दूरी है वो है 4-5 किलोमीटर के अंदर आप बहार से ओटो पकड़ सकते हैं दोस्तों तो इसके दोनों तरफ गेट है रेल्वे स्टेशन के और आपको बाहर से ओटो मिल जाएंगे आसानी से मंद्र तक तो आप जाकर मंद्र से एक किलोमीटर पहले ही आप रूम ले सकते हैं जो रूम का रेट होगा वह हजार रूपे से और पंद्रह सो रूपे के बीच में आ रहा रहा था दोस्तों बनारस सहर जाता है बहले पावा की नगरी के नाम से जो काशी विस्वनात मंदिर है इसमें यह एक बारे जोत्र लिंग में से एक जोत्र लिंग है यहां पर काफी साफ सुत्रा रेलवे स्टेशन था तो आप से मैं बता दूं कि आप जब भी जाएं बनारस तो जरू घूम के आएं तो सबसे पहले हमने दर्सन के सिरी आदिशक्ति मा दुर्गा के यह मंदिर बनारस के पास ही था और आदिशक्ति दुर्गा मा के दर्सन करने के बाद यह देखे दोस्तों आदिशक्ति मा दुर्गा यह सिद्ध पीट है यहां पर और यहां करता हूं कि हमारी जो चैनल है उसको जरूर सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे तो हम माता रानी के दर्शन करने के बाद हम पहुंचे सिरी सत्यनारण तुलसी मानस मंदिर तुलसी मानस मंदिर के चारण तरफ एक छोटा सा पार्क बनाया हुआ था पार्क में काफी साब सफाई थी आप अपना समय पार्क में बैठ कर बिता सकते हैं दोस्तों और हम चलते हैं मंदिर के अंदर, एक काफी बड़ा मंदिर था, हमने यहां पर थोड़ा से काम चल रहा था, मंदिर के अंदर, काफी शांती थी मंदिर यह भीद ब्रहक्का नहीं था दोस्तों, देखिए, बहुत थी बड़ा मंदिर है तुल्सी मानस मंदिर तुल्सी मानस मंदिर दुरगा माता मंदिर और इस्तरी संगthingमोचन हृनुमार मंंदिर यह आसपास ही है मंदिर तो आप चोटा सा एक इरी दिस्ता करके भी आप घूम सकते हैं आप से 1300 रुपे के चारज किया जाएगा और आपको वह सारे मंदिर घुमा कर उसी स्थान पर छोड़ देगा जहां पर आप से आपको उसने बिठाए था तो दोस्तों फिर हम चलते हैं स्री संकट मोचन हनुमान मंदिर यहां पर हमार जो मुबाइल था वो अलाव नहीं था तो हमने अपना जो मुबाइल है हुए यहां पर सम्मिट कर दिया था मंगल बार का दिन था तो काफी भीड भीड थी हमें एक देड़ घंटे मंदिर में लग चुके थे तो उसके बाद हम चलते हैं यहां पर भी एच यू बिल्ला मंदिर बिल्ला मंदिर काफी अतलब 5-6 किलोमेटर दूर था वहां से तो आप इस मंदिर में आएं जब आप बना रहे साएं तो आप इस मंदिर के जरूर दर्शन करके जाएं यहां पर काफी सारी खान के इस्टॉल लगी हुई थी यह हमारी फैंबली है और देखिए मंदिर के अंदर चलते हैं यहां पर जो मंदिर है वह बहुत ही बड़ा मंदि मंदिर है जिस तरह साउथ हिंडिन मंदिर होते हैं उसी ताइप क्या तो देखे श्री का विश्मनात मंदिर यहां पर कुछ लिखा हुआ है इनके इंस्ट्रेक्शन है यह देखे मंदिर और साथी में हमें मिलता है एक छोटा सा गेंडा असली का नहीं नकलिगधा यह देखि जूते आप जमा कर सकते हैं और हैं है अ Il potem राड़ कर यहां पर आप मंदिर मंदिर जा सकते हैं तो चांज हम मंदिर जाते हैं है तो यहां पर यह एंट्री येइट है मंदिर का मंद्र के अंडर जाएगे हो देखे मंदिर किमेल बहुए सब और नजर आ में 4 चान्द लग गए कि हां पर प्रांगण है मंदिर का आप अराम से बैठ सकते हैं अपने टाइम बिता सकते हैं मन को बहुत सांती मिलती है मंदिर के अंदर यह दिखिए आपको यह थंड़क मिलती है और अंदर महादेग किया सिवलिंग है कि कर तूस्तों होड ढाया नियुक्त दोस्तों और हमें टाइम बीठ चुका है यहां पर हम अब्रोट चुके ऐसाम के 7 वजे और देखें यहां पर मंदर strain आपको दि तो दोस्तों आर्थी के बाद हमने करी थी बोटिंग पचास पचास रुपे हमसे लिए गए थे चार्ज और इन्होंने हमें जितने भी घाट हैं बनाज के वह सारे घुमाया था कम से कम चार्ज से पैंतार्ज मिनट के आसपास हमने ट्रेवल किया इसके अंदर बोट के अंदर तो काफी सारे घाट हमें दिखाए दिये यहां पर काफी फेमस घाट थे तो अगर हम पैदल भी जाना चाहें तो पैदल हम जा सकते हैं एक घाट से दूसरे घाट तक पैदल क्योंकि यहां जितने भी घाट हैं वो सारे सटे हुए हैं अगर आप बोटिंग करें तो आप जैकेट पैने और बच्चों को पकड़कर साथ में रखें क्योंकि बच्चे कभी कूदे ना या परेशान ना करें क्योंकि गंगा जी का पाने बहुत गहरा है इसलिए तो यहां पर मैं एक से एक सटे हुए घाट हैं यहां पर सारे घाट सटे हुए हैं और यह नाव हमें धीर धीरे घाटों को पार कराते हुए लेकर जाएगी हमारे दुवार से जहां इन्होंने बिठाय ता असी घाट पर तो हम सुबह पहुँच चुके हैं दोस्तों गंगा जी हमने सबसे पहले गंगा जी इसनान किया गंगा जी इसनान करने के बाद हम जाएंगे मंदिर काशी बाबा स्री भोले नात के पास तो देखें यहां पर दोस्तों यह घाट है सारे घाट तटू हैं जैसे मैं आपको पहले भी बताया था आप पैदल पैदल एक घाट से दूसरे घाट पर भी जा सकते हैं यहां पर आप ज्यादा अंदर होकर नानाएं क्योंकि यह यहां पर गंगा जी थोड़ी गहरी हैं तो आपको जितना मतलब आपने हिसाब से देख सकते हैं कि कितना नहान आए आपको और यहां पर हमाई फैंबी नहाचकर पहुंच चुकी है विश्मरात मंदिर जय बाबा भोले की वहां पर फोन अलाव नहीं था तो दोस्तों हम आपको इसके अंदर की वीडियो नहीं दिख पहले हमने चाय थी उसके 10-15 मिनिट बाद हमने दूद दिया भाई से और हमाई ट्रेन थी शीव गंगा एक स्पेस जो 10 बच कर पंदरी मिनिट पर यहां से चलती है और सुबर साड़े आठ बजे हमें नहीं दिल्ली रेवरे स्टेशन उतारेगी तो दोस्तों हमने बनारस म काफी गोम है और आपको दर्शन भी कराएं तो आशा करता हूं कि मेरी जो वीडियो है वह आपको बहुत अच्छी लगी होगी आप भी कभी बनारस आएं तो जरूर आप बाबा विश्मनात के दर्शन करने के जाएं तो काफी अच्छा इस्टेशन है और जो शीव गंगा एक्सप्रेश ट्रेन है यह भी काफी अच्छी थी यह हमारी फैमली बैठी हुई है इसके अंदर आप गोलो हाय हाय है तो दोस्तों हमारी जो ट्रेन है वो 10-15 मेंट पर चलेगी यहां से और फाइनल हमारी जो ट्रेन है वो चल दी है आशा करता हूं दोस्तों मेरी वीडिय करें और मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें और मोटिवेशन मिलें ऐसी वीडियो बनाने के लिए बाय दोस्तों